समान व असमान पदों के उदाहरण। आइए समान व असमान पदों यानी Like and Unlike Terms को उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। उदाहरण एक, राम और श्याम दोनों बचपन के मित्र हैं। आज उन दोनों की माताओं ने उन्हें कुछ ताजी सब्जियां लेने के लिए भेजा। आइए देखें उन दोनों ने बाजार से क्या-क्या खरीदा। राम ने बाजार से तीन किलो आलू, सात किलो प्याज, आठ किलो टमाटर खरीदे और श्याम ने चार किलो आलू, दो किलो टमाटर और तीन किलो भिंडी खरीदी।
अरे ये क्या राम, मैं तो थैला लाना ही भूल गया। इतना सारा सामान अब मैं कहाँ रखूं?
श्याम ने राम से परेशान होकर बोला। इस पर राम ने कहा,
तुम मेरे थैले में अपनी सब्जियां रख लो।
तो बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि थैले में कौन-कौन सी सब्जियां एक जैसी हैं और कौन सी अलग-अलग हैं? यहाँ आलू को ए से, प्याज को पी से, टमाटर को टी से और भिंडी को बी से दर्शाएं। आइए पहले हम समान वस्तुओं का समूह बनाते हैं। थैले में आलुओं का समूह बराबर तीन ए, चार ए, टमाटरों का समूह बराबर आठ टी, दो टी। इसी प्रकार असमान वस्तुओं का समूह बनाते हैं। प्याजों का समूह बराबर सात पी, भिंडियों का समूह बराबर तीन बी। तो यहाँ हमने देखा कि आलू और टमाटरों के समान समूह हैं, जबकि प्याज और भिंडियों के असमान समूह हैं। उदाहरण दो, निम्न प्रश्न में देखिए और तय कीजिए कि ये समान पद होंगे या असमान पद। छह एक्स जेड और छह एक्स की घात दो जेड की घात दो। अगर इन दोनों पदों के गुणनखंड करके देखें तो पाएंगे पद छह एक्स जेड के गुणनखंड छह एक्स और जेड हैं। इसी प्रकार पद छह एक्स की घात दो जेड की घात दो के गुणनखंड छह एक्स एक्स जेड और जेड हैं। यहाँ पर दोनों पदों के बीजीय गुणनखंड अलग-अलग हैं, इसीलिए बच्चों ये दोनों पद असमान पद यानी Unlike Terms हैं।
इन उदाहरणों से हमने समान व असमान पदों के बारे में सीखा। इसी के साथ हमने यह भी सीखा कि इनमें अंतर कैसे करते हैं। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को जानेंगे और उन्हें दूर करेंगे। धन्यवाद।